हेलो एवरीवन, एक बहुत अच्छी खबर है आप सभी SSC Aspirants के लिए। अगर आप SSC CHSL 2019 tier 1 देने वाले हो, जिसका एग्जाम 12 तारीख से है, अभी 29 तारीख को SSC ने गाइडलाइंस निकाली थी, जितने भी SSC एग्जाम कंडक्ट कराएगा उसमें क्या होगा, एंट्री पॉइंट से पहले क्या होगा, आपका टेम्परेचर चेक किया जाएगा और अगर आपका टेम्परेचर नाइनटीन नाइन पॉइंट फोर डिग्री से ज़्यादा होगा तो आपको सेंटर में एंट्री नहीं दी जाएगी, आपका एग्जाम नहीं किया जाएगा। फाइनली SSC ने इसके अंदर चेंज लाए हैं। अभी SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस आया है कि अगर कोई एस्पिरेंट ऐसा है जिसे फीवर है, कफ है या कुछ भी है, तो उसका जो एग्ज़ाम होगा वो सेपरेट आइसोलेटेड सिटिंग अरेंजमेंट में कराया जाएगा। तो किसी भी तरह की अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अपनी तैयारी अच्छे से करो और एग्ज़ाम बहुत अच्छे से दो, ठीक है। मेहनत करनी है आपने कर ही ली है ऑलरेडी, ठीक, तो बिल्कुल भी किसी चीज़ की टेंशन नहीं है। जैसे आपका हमेशा एग्जाम होता था वैसे ही दो। एक इंपॉर्टेंट सलाह और आपको देना चाहूँगा, आप अगर मॉक टेस्ट अभी दे रहे हो, मॉक टेस्ट आपको मास्क पहन के देना है, ठीक है, जिससे कि एग्जाम में भी आपको मास्क पहन के मॉक देना पड़ेगा, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अलग-अलग डायरेक्शन में बैठ के मॉक दो, कभी पंखे में कभी बिना पंखे के मॉक दो, राइट, क्योंकि हर तरह की सिचुएशन के लिए आपको रेडी रहना है। एग्जाम में पता नहीं कैसी सिचुएशन आपको मिलेगी, कोई भी प्रॉब्लम वहाँ पे आ सकती है। एक और सजेशन आप लोगों के लिए, जहाँ पे जब भी आप आंसर मार्क करोगे ना, तो आंसर मार्क करने के बाद ये आपको डेफिनेटली चेक करना है कि जिस ऑप्शन पे आपने टिक किया है, क्या उसी ऑप्शन पे टिक हुआ है या किसी और ऑप्शन पे टिक तो नहीं हो गया। कई बार सर्वर स्लो होता है, माउस की स्पीड स्लो होती है। चार ऑप्शन है A B C and D, ठीक है। आपने क्या करा, आपको ए ऑप्शन पे मार्क करना है। गलती से क्या हुआ, जल्दबाजी में आपने क्या करा, आप ए पे लगे, आपने टिक करा, गलती से माउस पहुंचा नहीं वहां तक और बी पे टिक हो गया और आप आगे बढ़ गए, तो इसमें आपके नंबर कट जाएंगे। दो नंबर जो मिलने थे उसकी जगह माइनस जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा और ढाई नंबर का फर्क पड़ जाएगा। पूरे एग्जाम पेपर में अगर चार क्वेश्चन भी ऐसे निकल गए तो आप सिलेक्शन से रिजेक्शन की तरफ बढ़ जाओगे। तो इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखना, क्वेश्चन को बार बार वेरीफाई करना, क्वेश्चन टिक करने के बाद कि जिस ऑप्शन पर आपने टिक करा है क्या वही ऑप्शन टिक हुआ है या नहीं हुआ, तब आपको आगे चलना है। चाहे इसमें आपके दो सेकंड एक्स्ट्रा लग जाए क्वेश्चन में, लेकिन हमें इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। तीसरा इंपॉर्टेंट सजेशन आप सभी लोगों के लिए, एग्जाम में अब ज़्यादा दिन तो बचे नहीं हैं, पाँच दिन के बाद आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। अभी जीके सेक्शन को बहुत ज़्यादा मत पढ़ना, ऐसा मत करना कि पूरी हिस्ट्री रिवाइज कर रहे हो, बैठ के पूरी ज्योग्राफी रिवाइज कर रहे हो। हो सकता है जो आप चीज़ें पढ़ के जा रहे हो उनमें से एक भी क्वेश्चन आपको जीके का उसमें से ना मिले। तो रिवीजन पे बहुत ज़्यादा फोकस आपको नहीं होना चाहिए, खासतौर पर जनरल नॉलेज की, क्योंकि पचास क्वेश्चन आएंगे आपके जनरल अवेयरनेस के, उसमें से हिस्ट्री के गिने चुने दो तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, पॉलिटी का एक या दो क्वेश्चन आएगा, इकोनॉमिक्स के एक या दो क्वेश्चन आएंगे। इसके चक्कर में, इन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने के चक्कर में, इसका रिवीजन बार बार करने के चक्कर में ऐसा मत कर देना पूरे पेपर में मैथ्स की रिवीजन नहीं कर पाए, इंग्लिश की रिवीजन नहीं कर पाए, रीजनिंग की रिवीजन नहीं कर पाए। तो बाकी तीन सेक्शन पे ज़्यादा फोकस करो इस टाइम पे, इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग। जीके रिवीजन बहुत बड़ा वास्ट टॉपिक है, आप अभी बहुत ज़्यादा रिवाइज नहीं कर पाओगे, बहुत ज़्यादा फोकस मत करना, खास तौर पे कुछ भी नया यहाँ पे नहीं पढ़ना जीके में, ठीक है। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, अगर आप सिलेक्शन चाहते हो तो ये चीज़ मत करना कि आप बहुत ज़्यादा जीके में नई नई चीज़ें पढ़ने बैठ रहे हो। अब सिर्फ अगर जीके में कुछ चीज़ पढ़नी है इस टाइम पे, चाहे आपने जो पढ़ रखा है ना जीके वो भी रिवाइज नहीं करोगे तो चल जाएगा, क्योंकि एक चार ऑप्शन हो गया एग्जाम में, थोड़ा आइडिया लगा के आप कर ही दोगे मार्क अगर आपने पढ़ रखा होगा। आप सिर्फ यहाँ पे करंट अफेयर्स पे ध्यान दो, लेटेस्ट के करंट अफेयर्स कितने हैं, पिछले तीन चार महीने की कंपाइलेशन देख के चले जाओ और साल भर के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जीके के वो देख के चले जाओ। इतना भी कर जाओगे आप अच्छा स्कोर कर जाओगे, राइट। तो करंट अफेयर्स पे ध्यान देना है अगर जीके में कुछ पढ़ना है। बाकी बारह तारीख को पहला पेपर होगा, मेमोरी बेस्ड पेपर आएगा, उसके हिसाब से आप अपनी आगे की, अगर आपका बाद के दिन में पेपर पड़ रहा है तो आप इस, अपनी स्ट्रेटेजी वहाँ से प्लान कर सकते हो। अभी फोकस तीन सेक्शन पे करो और बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट अभी आपको देने की भी ज़रूरत नहीं है। अभी आपका एग्जाम अगर बारह तारीख को है तो आप ग्यारह तारीख को बिल्कुल भी मॉक मत देना, दस तारीख तक आप मॉक दे सकते हो। आप एक दिन में चाहो तो दो मॉक भी दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ग्यारह तारीख को मॉक मत देना। और जो दस तारीख को मॉक दोगे, मैं रिकमेंड करूंगा आप यहाँ पे क्या दोगे, प्रीवियस ईयर पेपर दोगे मॉक की फॉर्म में, नया मॉक नहीं दोगे, क्योंकि अगर फ्रेम्ड मॉक आया उसमें मुश्किल क्वेश्चन आ गए तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत वो दे सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो जो मॉक दोगे प्रीवियस ईयर पेपर का मॉक दोगे, जो आखिरी एग्जाम से पहले दिन जो आप दे रहे हो दो दिन पहले, बाकी बारह तारीख से आपके पेपर स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद मेमोरी बेस्ड पेपर आप सभी लोगों को देखने हैं, जिससे कि उस टाइप का क्वेश्चन आए तो आप अच्छा स्कोर कर पाओ, क्योंकि सेम टाइप के क्वेश्चन रिपीट होते हैं एग्जाम में, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस मैंने आपको बताई यहाँ पे। अब बस ये कह रहा हूँ, एग्जाम का ज़्यादा प्रेशर अपने दिमाग पे मत रखना, तैयारी करो, जम के करो, लेकिन प्रेशर के साथ नहीं, अपना शेड्यूल बना के चलो। रात को कोशिश करो ज़्यादा देर तक नहीं जागना, बारह बजे तक अगर आप सो पा रहे हो तो बहुत अच्छी चीज़ है, इससे ज़्यादा लेट नहीं करना। अगर लेट सोने की हैबिट भी है तो थोड़ा सा अगर इंप्रूवमेंट कर पाओ तो करने की कोशिश करो, ठीक है। अगर आपका इवनिंग शिफ्ट में एग्जाम है कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जाम है दस बजे से या आपका एक बजे से एग्जाम है तो कोशिश करो देर से मत सो, जल्दी सो जाओ, टाइम से उठोगे, टाइम से पेपर दे पाओगे। जिस टाइम आपका एग्जाम है admit card status already out हो ही चुका है, आपको पता चल गया कि एग्जाम का टाइमिंग क्या होगा, कौन सी सिटी होगी, ठीक है। जिस टाइम आपका एग्जाम है उसी टाइम मॉक दो, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट सजेशन थे जो आपको सी एच एस एग्जाम से पहले जरूरी है, मुझे लगा आपको बता देनी चाहिए। बाकी इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। बाकी unacademy में मेरी बहुत सारी फ्री क्लासेस अवेलेबल हैं, ये सारी क्लासेस आप देख सकते हो अपनी सी एच एस एल एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए, CGL एग्जामिनेशन के लिए साठ से ज़्यादा क्लासेस हैं, सारी की सारी फ्री क्लासेस हैं, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Previous year paper, chapter wise solutions, ठीक है, और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, वो सारी चीज़ें मैंने करा रखी हैं, वो सारी वीडियोज फ्री हैं, देख सकते हो। जैसे आज एक और फ्री क्लास है, ठीक है, दो बजे स्पेशल सी एच एस एल का लाइव टेस्ट है, जिसमें प्रीवियस ईयर का एक अच्छा सेट हम डिस्कस करेंगे और उसमें देखेंगे क्वेश्चंस को कम से कम टाइम में कैसे सोल्व कर सकते हैं। पहले आपको मौका दिया जाएगा, फिर मैं कराऊंगा क्वेश्चंस को, और ये भी देखेंगे क्लास में किसने टॉप करा, किसने मैक्सिमम क्वेश्चन सही करे, तो एक अच्छा एनालिसिस आपको वहाँ पर मिलेगा। ऐसे ही आठ तारीख को CGL मेंस एस्पिरेंट के लिए हाइट एंड डिस्टेंस के अच्छे क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे, ठीक। उसके बाद दस तारीख को फिर से लाइव टेस्ट है, क्योंकि बारह तारीख से पेपर है तो आपका यहाँ पे दस तारीख को भी सी एच एस का लाइव टेस्ट है। आप चाहो तो दो, अगर बारह तारीख को पेपर मर्जी है आपकी, अगर बाद में है तो दे सकते हो, अगर दस बारह तारीख को है तो आप अपने जो एग्जाम है उस हिसाब से मॉक टेस्ट भी दे सकते हो, कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ इसमें कुछ ना कुछ आपको जरूर सीखने को मिलेगा।
बाकी unacademy आप लोगों के लिए बहुत सारी फ्री क्लासेस, फ्री सीरीज भी लेके आ रहे हैं, ठीक है, जिसमें प्रीवियस ईयर के सेक्शन टेस्ट होंगे जो आप दे सकते हो, उनका फ्री एनालिसिस भी आपको मिलेगा टॉप एजुकेटर्स के द्वारा, तो आप उसमें भी एनरोल कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, unacademy ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी और वहाँ से सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी। unacademy पे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो, अभी CHSL तो आप दे ही रहे हो या CGL तो दे ही रहे हो, उसके अलावा भी कोई एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो फ्यूचर में, यूपीएससी, सीएससी या किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो unacademy से, तो RBE10 कोड याद रखना, इस कोड को अप्लाई करते ही जो भी unacademy पे मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा होगा वो आपको मिल जाएगा वहाँ पे। क्लियर? तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था, बाकी इस वीडियो में मैं आपसे यहीं बता लेता हूँ। बाकी आप मुझे unacademy पे फॉलो कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोफाइल का लिंक है, जिससे जो मेरी फ्री क्लासेस हैं वो आप देख पाओ, लाइव इंटरेक्ट कर पाओ, कुछ पूछना चाहो तो आप पूछ भी सकते हो। So bye bye, take care, जय हिंद।